पच्छिलो समय नेपाल मा बेदोत उत्पादन को वेशाईले धेरेको ध्यान खीचेको छा नेपाल मा जल बिदोत उत्पादन का लागी अनुकूल भो बनोट भायकाले बनी उर्जा उत्पादन खपत तथा विक्री बितरन करेर रास्ट लाई सम्रित बनावनों सकीन चा भनने धेरेले लाग सा तर जल बिदोत उर्जा उत्पादन का चित्र मा सरकारे ठोसी योजना लगानी मैत्री अईन नियम कानुन बनावनों चुकेको भनी आलोचनार बहस्मनी भायरे कहेशन ये सरी अहिने को अबस्ताहेर दा सरकार लाई विदोत उत्पादन खपत रविक्री बितरन मा सुनाओती थपी देगाएको देखिन छा एक रिपाट बवाब हुनु राज़ले नीजिश्यत्र लाई उत्पादित उर्जा निरियात को ठोका नखलनु लगायत का समस्यारू चुनाउति बनी रहे काशन। नेपल विद्यत् प्रादिकरणले नहीं हाल मुलुक भर 1,30,000 मेगावाट विद्यत उत्पादन छेमता रहेको प्रक्षेपन गरेगो छा। अर्थात उखुको खोष्टा बाट उत्पादित उर्जा 6 मेगावाट रहेको छ। अहिले सम्मा बार्षिक प्रतिव्यक्ति उर्जा खपत 377 यूनिट मात्र रहेको छ। जबकी सरकारली संद्वेजा 24 पच्चे सम्मा प्रतिव्यक्ति उर्जा खपत 7 यूनिट पुर्यावने लक्षरा केको छ। तर उक्ता समय सम्मा पुगने गरी सरकार आवशेक्त तयारी मा भने जूटे को देखी दैना सबै शकुराला समा पेश गरता एक टे सुनोधी बन्नू परता त्यो बने को पुर्वादाने रहा सरकार को कमजोर तयारी का कारण पनी उर्जा उत्पादन वितरन आंधरे खपत रभाई या निरियात गरने विशे निके पेचिलो बंदे को छब ख़त्सले कोना पनी आको संदरोवाध पनी आमेले कये परसर रही ज़िए यो सरकारी निजी मंदवा दसरे चोटा को कि आयाके साँ इस अमने हमले भ्यश आख वो तो नेपाता बरता उनिके भणी रहाँ पनी अमेले तो अम्रों अम्रों पहने प्ष़ाख शोर्कारी आख उर्जा ब्यापार बारे सम्भाव्यता का बहस्चली नहदा शूद्रिट नितिका साथ राज्यने कारेन्वेन मा इमांदार बन्न जरूरी देखिन सब।